जय Shri Krishna. दोस्तों, आज की कहानी एक कुत्ते की कहानी है। कुत्ते ने बताया कि इन पांच लोगों का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। इन पांच लोगों का साथ छोड़ने वाला आदमी कभी सुखी नहीं रह सकता। दोस्तों, ये ज्ञानवर्धक कहानी है और बड़ी motivational story है। दोस्तों, इससे पहले कि आप कहानी की भावनाओं में खो जाओ, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। दोस्तों, एक समय की बात है, एक किसान था और उस किसान के एक पालतू कुत्ता था। एक दिन किसान ने अपने कुत्ते के गले से पट्टा निकाल दिया और वह कुत्ता किसान के दरवाजे पर बैठा था और अचानक कुत्ते के सामने से होकर एक बिल्ली गुजरती है जो बहुत उदास थी, जिसकी आंखों में आंसू की धारा बह रही थी। तो कुत्ते ने सोचा कि बिल्ली का शिकार तो बाद में करेंगे, परंतु पहले पूछ लेते हैं कि आखिर इस बिल्ली को क्या दिक्कत है, क्या समस्या है और ये कहाँ जा रही है। तो कुत्ते ने बिल्ली से कहा, हे बिल्ली, तुम्हें किस बात की समस्या है और तुम कहाँ जा रही हो और तुम क्यों रो रही हो? तो बिल्ली बोली, हे कुत्ते भाई, मैं इस नगर को छोड़कर हमेशा के लिए जा रही हूँ। तो कुत्ते ने बोला, ऐसा क्यों, क्या वजह है और किस वजह के कारण तुम ये नगर छोड़कर जा रही हो हमेशा के लिए? तो बिल्ली कहने लगी, मुझे इन पापी मनुष्यों के साथ में नहीं रहना है। जहाँ ऐसे पापी मनुष्य रहते हैं वहाँ मैं नहीं रह सकती, इसलिए मैं ये नगर छोड़कर जा रही हूँ। तो कुत्ते की समझ में नहीं आया और कुत्ता बोला, बिल्ली ठीक ठाक मुझे समझाइए ताकि मैं आसानी से समझ सकूं कि तुम्हारी समस्या क्या है। तो बिल्ली कहने लगी, हे कुत्ते भाई, मेरे दो बच्चे थे और मैंने सोचा कि उनकी रक्षा हो, इसलिए मैंने मनुष्यों के घर में अपने दोनों बच्चों को पनाह दे दी। और हुआ क्या, उन पापी मनुष्यों ने मेरे दोनों बच्चों को मार मार कर और बाहर फेंक दिया। तो ऐसे पापी मनुष्यों के साथ में मुझे नहीं रहना है। कहने को तो हमें लोग जानवर बोलते हैं, लेकिन ये मनुष्य इतने खतरनाक भेड़िए है, इतने खतरनाक जानवर है जो हम जानवरों से भी बदतर है। इसलिए ऐसे नगर में ऐसे पापी मनुष्यों के साथ में मुझे नहीं रहना है। क्या ये नगर, ये दुनिया इन मनुष्यों की है? क्योंकि सबसे पहले तो इस दुनिया में हम जानवर आए थे, उसके बाद में मनुष्यों की उत्पत्ति हुई थी और इन्होंने सारे जगत को, सारी पृथ्वी को अपना बना लिया और हमारे लिए कोई यहाँ पर जगह ही नहीं है। तो ऐसे मनुष्यों में मुझे नहीं रहना है। तो कुत्ता सोचने लगा कि बात तो सही है, मैं भी अपने मालिक के साथ रहता हूँ और पूरे दिन उसके आगे पीछे दुम हिलाता घूमता हूँ। जब वह किसान सो जाता है तो मैं पूरी रात उसके घर की रखवाली करता हूँ और बदले में वो मुझे एक सूखी रोटी या बासी रोटी ही खिलाता है। बिल्ली बहन सही कह रही है। तो कुत्ते ने बिल्ली को पीछे से आवाज़ लगाई और कहने लगा, हे बिल्ली बहन रुक जाओ, मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगा। मुझे भी इन पापी मनुष्यों के साथ में नहीं रहना है जो स्वार्थी है, अपने स्वार्थ के लिए ही बस जीते हैं, दूसरों का इन्हें कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों कुत्ता और बिल्ली इस तरह से बातें कर रहे थे तो एक बकरा पास ही के एक घर में बंधा हुआ था। तो उसने बोला कि तुम दोनों कहाँ जा रहे हो, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। तो कुत्ते ने कहा, अरे भाई तुम्हें क्या समस्या है, तुम्हें तो ठीक प्रकार से भोजन मिलता है और तुम कोई काम भी नहीं करते हो। तो बकरा कहने लगा, मेरी ये समस्या है कि मेरा मालिक हर रोज़ मुझे तोलता है। तो कुत्ते ने कहा, तोलता है वो क्यों? तो बकरा कहने लगा, वो इसलिए तोलता है क्योंकि वो रोज़ाना मेरा वज़न तोलता है और जिस दिन मेरा वज़न कम होने लगा और या नहीं बढ़ेगा तो मेरा मालिक मुझे कसाई को दे देगा, यानी बेच देगा और बदले में पैसा ले लेगा। तो मुझे वो अपने स्वार्थ के लिए यहाँ पर अच्छा अच्छा खाना खिलाता है और मुझे बड़ा करता है ताकि मेरा ज़्यादा पैसा मिले। तो मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा, ऐसे लोगों के साथ में मुझे भी नहीं रहना है। तो दोस्तों इस प्रकार बिल्ली, कुत्ता और बकरा तीनों मिलकर जाने लगते हैं। तो थोड़ी देर जाने के बाद में उन्हें एक गधा मिलता है जिसके कंधे पर ईंटें लदी हुई होती है और उसका मालिक उसे मार मार कर उसकी चमड़ी उधेड़ देता है और उसकी चमड़ी पर गहरे खड्डे भी पड़े हुए मिलते हैं। तो गधा कहने लगा, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? तो कुत्ते ने कहा, हम इस नगर को छोड़कर जा रहे हैं। तो गधा कहने लगा, मैं भी आपके साथ में चलूँगा। कुत्ते ने कहा, तुम क्यों चलोगे, तुम्हें तो तुम्हारा मालिक अच्छा अच्छा भोजन खिलाता है, अच्छा खाना खिलाता है। गधा बोला, तुम्हें पता नहीं है, जब मैं काम करता हूँ तो मुझे ये अच्छा खाना खिलाता है, लेकिन जिस दिन मेरी थोड़ी तबीयत भी ख़राब हो जाए और मुझसे वज़न ना उठे तो ये मार मार कर मेरी चमड़ी उधर देते हैं और इस चाबुक से मुझे बहुत ज़्यादा मारते हैं और मेरी तकलीफ़ को नहीं समझते हैं, बस अपने स्वार्थ के लिए ही जीते हैं। तो मैं भी आपके साथ चलूँगा, मुझे इनके साथ नहीं रहना है। और उन तीनों जानवरों के साथ में कुत्ता, बिल्ली और बकरे के साथ में दौड़ने लगा। वो चारों दौड़ते दौड़ते आगे बढ़ रहे हैं। इतने में दोस्तों उन्हें एक गाय मिलती है और गाय भी बोलती है कि तुम लोग कहाँ जा रहे हो, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। तो उस कुत्ते ने बोला कि गाय, तुम्हें तो सारे लोग माता के रूप में पूजते हैं, माता के रूप में मनाते हैं, फिर तुम हमारे साथ क्यों चलोगी? हम तो वैसे मनुष्यों से परेशान है, इसलिए हम लोग यहाँ से जा रहे हैं, तुम्हें क्या दिक्कत है? तो गाय कहने लगी, मैं इसलिए जा रही हूँ क्योंकि ये मनुष्य लोग जब तक मैं दूध देती हूँ तब तक ये रखते हैं, और जिस दिन मैं दूध देना बंद कर दूँगा तो ये लोग मुझे छोड़ देंगे और मैं दर बदर ठोकरें खाती हुई फिरूंगी और भूखी रहूँगी, तो कहीं ना कहीं जाऊँगी तो दूसरे लोग मुझे मारेंगे। तो मुझे भी इन लोगों के साथ में नहीं रहना है जो अपने स्वार्थ के लिए जीते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार पांचों जानवर जंगल की तरफ चले जाते हैं और वहाँ जाने के बाद में वो जंगल में पूरी तरह से अंदर घुस जाते हैं और गहरा जंगल आ जाता है। तभी वहाँ पर अचानक एक तभी वहाँ पर अचानक एक बिल्ली दिखाई देती है। तो बिल्ली बिल्ली को देखकर खुश होती है। थोड़ी देर आगे चलते हैं तो उन्हें गधा, बकरा, घोड़ा सब कुछ मिलता है। तो सभी जानवरों को देखकर वो सभी खुश होते हैं और इतने में सारे बैठे बैठे बातें करते हैं। तो एक जंगली भैंसा आता है और वह बोलता है कि तुम लोग शहर से यहाँ आए हो, लेकिन यहाँ पर क्यों आए हो? यहाँ तुम्हारी जान को खतरा है, हो सकता है आज या कल तक तुम जीवित रहोगे और यहाँ पर मारे जाओगे, क्योंकि यहाँ का जंगल तुम्हें स्वीकार नहीं करेगा, तुम में गांव की बदबू आती है, तो सबसे पहले यहाँ के जंगली जानवर तुम्हें ही खाएंगे और छोड़ेंगे नहीं। इससे अच्छा है तुम अपने मालिक के साथ रहते तो दो वक्त की रोटी तो मिलती, जैसे भी मिलती वो अच्छी थी। तो सभी जानवरों ने कहा, नहीं, वो स्वार्थी लोग हैं, उनमें हमें नहीं रहना है, हम जंगल में ही रहेंगे आप लोगों के साथ में। तो जंगली भैंसा कहने लगा, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन तुम्हें जो गांव की गंध आती है उसे पहले मिटाना होगा, तब जाकर तुम जंगल में रहने लायक होंगे। तो सभी जानवर बोले कि कैसे? तो जंगली भैंसा बोला, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ, एक ऐसी मिट्टी है जहाँ पर आप लोट पोट करोगे तो आपका जो शहर का गंध है वो मिट जाएगा और आप यहाँ पर आसानी से जंगल में हमारे साथ रह सकते हो। तभी सभी जानवर यानी बिल्ली, कुत्ता, बकरा, गाय और गधा, ये सब जंगली भैंसे के साथ में जाने लगे। तो दोस्तों, जंगली भैंसा और वो पांचों जानवर एक साथ जा रहे हैं अपनी गंध मिटाने को। तभी रास्ते में एक बिल्ली लटकी हुई मरी हुई दिखाई देती है। तो उस बिल्ली ने कहा, ये बिल्ली तो कल ही मुझसे मिली थी और यह यहाँ पर लटक रही है। तो भैंसे ने कहा यहाँ पर ये हमेशा होता है। कल आपके साथ थी वो और आज मर गई, हो सकता है कल हम भी नहीं रहेंगे। ऐसा करते करते वो पांचों जानवर और जंगली भैंसा एक तालाब की ओर जाता है, जहाँ पर वो मिट्टी दिखाई देती है। जंगली भैंसे ने कहा, देखो वो तालाब है और वहाँ पर जो मिट्टी है उस पर जाकर अगर आप लोट-पोट करोगे तो आपकी जो गांव की गंध है वो दूर हो जाएगी और आप जंगल में रहने लायक हो जाएंगे। तो पांचों जानवर जब मिट्टी की तरफ जाने लगे तो अचानक उन्होंने देखा कि कुछ मगरमच्छ एक भैंसे को खा रहे हैं, बुरी तरह से पीछे से खा रहे हैं और आधा पीछे से खा चुके होते हैं और वह जंगली भैंसा अपने आप को छुड़ाने के लिए बहुत ही मशक्क़त करने लग रहा है। तो सभी जानवरों ने बोला, ये क्या है भाई? तो जंगली भैंसे ने कहा, तुम लोग कहीं जाओ, कहीं पर भी जाओगे इस जंगल में तो यहाँ के जानवर अपनी भूख मिटाने के लिए एक दूसरे को खाते हैं और कल तुम्हारा भी यही असर होगा और शायद मेरा भी यही होगा। तभी पांचों जानवर बोले कि हमें यहाँ पर नहीं रहना है, हमारा मालिक चाहे कैसा भी हो वो अच्छा है। यहाँ पर जानवर अपनी भूख को मिटाने के लिए एक दूसरे को खाते हैं, इससे अच्छा है हमारा गांव ही अच्छा है। तो पांचों जानवर फिर से अपने गांव की तरफ भागने लगे। तो दोस्तों इस तरह पांचों जानवर भागते भागते अपने गांव में आ गए। तो दोस्तों कुत्ते ने बताया, इंसान को जीवन में पांच लोगों का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। यदि ये पांच जानवर अपने गांव में अपने मालिक का साथ नहीं छोड़ते, अपने पांच लोगों का साथ नहीं छोड़ते, तो उन्हें ये दिन देखने को नहीं मिलता। पहला है वो है अपने मालिक का साथ। आपको अपने मालिक का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। यदि आप कहीं पर नौकरी कर रहे हो तो आपको अपने मालिक का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। हो सकता है आपका मालिक क्रूर हो, मगर उसके पीछे भी उनका कोई कारण अवश्य होगा, क्योंकि बिना किसी कारण कोई क्रूर या क्रोधी नहीं होता है। दूसरा, अपने माता-पिता का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। चाहे आप कितने भी धनवान अमीर क्यों ना हो या फिर आप चाहे कितने भी गरीब क्यों ना हो जाओ, जो लोग अपने माता-पिता का साथ छोड़ देते हैं ऐसे लोग अपने जीवन में कभी सुखी एवं सफल नहीं हो सकते। तीसरा, जिन लोगों ने जीवन में कभी ना कभी तुम्हारी मदद की है, तुम्हारा साथ दिया है, मुश्किल वक्त में तुम्हारे काम आए हैं, उसका एहसान और साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि उन्होंने आपका साथ दिया है तो अब आपका भी फर्ज बनता है कि आप उनके मुश्किल वक्त में उनका साथ दो।
नंबर चार, पति पत्नी। दोस्तों, जीवन में चाहे कैसे भी हालात क्यों ना हो, मगर पति पत्नी को भूलकर भी कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। गलती हो जाती है, इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो गलत नहीं, इसलिए खुद भी सुधरे और अपने जीवन साथी को भी समझाकर प्रेम से जीवन जिए। फिर भी आप अपनी पत्नी या पति अपनी पत्नी को छोड़ता है तो ऐसा मनुष्य जीवन में कभी सुखी नहीं रह सकता। दोस्तों, नंबर पाँच, इंसान को कभी भी सत्य का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। हो सकता है झूठ एवं फरेब से आपको जीवन में कुछ समय खुशी मिल जाए, मगर इस खुशी का अंत भयंकर होगा कि आपके जीवन में दुख के अलावा कुछ भी शेष नहीं बचेगा। और सत्य का साथ छोड़ने पर आप जीवन में कभी सुखी नहीं रह सकते। तो दोस्तों, ये है वो पांच लोग जिनका साथ जीवन में कभी नहीं छोड़ना चाहिए, वरना आपका जीवन नर्क बन सकता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो सभी के साथ शेयर ज़रूर करना। जय Shri Krishna, राधे राधे।